नमस्कार, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं 13 Week यानी कि terah saptah के Pregnancy के Sonography Report को पढ़ना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा जिससे कि आप ये जान पाएँ कि Pregnancy के terah saptah में Sonography करवाना क्यों ज़रूरी होता है, terah saptah में बेबी में क्या-क्या देखा जाता है, आपके बेबी का प्रॉपर डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं, आपकी Pregnancy का प्रॉपर डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं, आप ये जान पाएँ घर पे पढ़ के अपने आप खुद से। तो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए मैं Sonography Report को पढ़ना स्टार्ट करती हूँ।
तो ये देखिए, ये Pregnancy के 13 Week की Sonography Report है। तो अब मैं इस Sonography Report को पढ़ना स्टार्ट करती हूँ। तो ये देखिए, ये Sonography में जो report आई होती है वो report पहले ही Sonography में दे दी जाती है, या फिर हो सकता है कि आपकी report में ये रिजल्ट जो है वो नीचे दिया हो या पीछे दिया हो, लेकिन मेरी Sonography Report में ये पहले ही दे दिया है। तो इसको देखिए, तो यहाँ पे दिया है कि there is a single live intrauterine foetus seen, यानी कि सिंगल मतलब कि वन बेबी है। अगर आपकी Sonography में ट्विंस बेबी होगा तो आपकी Pregnancy में ट्विंस बेबी होंगे तो ट्विंस दिया होगा, अगर ट्रिपलेट्स बेबी होंगे तो ट्रिपलेट्स दिया होगा। लाइव इंट्रायूटेराइन फीटस, इंट्रायूटेराइन का मतलब होता है कि फीटस जो है वो यूटरस के अंदर, बच्चेदानी के अंदर इम्प्लांट हुआ है। अगर यहाँ पे दिया रहता है कि आउटर यूटेराइन यानी कि यूट्रस से बाहर, बच्चेदानी के बाहर फीटस इम्प्लांट हुआ है, तो उसको कहते हैं एक्टोपिक Pregnancy. एक्टोपिक Pregnancy में क्या होता है कि फीटस यूट्रस के बाहर, बच्चेदानी के बाहर जब इम्प्लांट हो जाता है, यानी कि फैलोपियन ट्यूब में इम्प्लांट हो जाता है, तो उसको कहते हैं एक्टोपिक Pregnancy. तो वो बहुत ही रिस्की होता है। उस कंडीशन में या तो आपकी सर्जरी करनी पड़ती है या फिर एबॉर्शन करना पड़ता है। वो आपके कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि आपको क्या करना है। तो यहाँ पे ये इंट्रायूटेराइन फीटस होना बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। तो मेन पॉइंट ये देखा जाता है। अब आगे, fetal movement is present and within normal limits, यानी कि फीटस का मूवमेंट, गति जो है वो नॉर्मल लिमिट्स में हो रही है।
Cardiac activity present. Cardiac मतलब होता है कि हार्ट की एक्टिविटी, यानी कि हार्ट रेट जो है वो बेबी का वो है 133 बीट्स पर मिनट। बेबी का heart beat 133 beats पर मिनट है। आपकी बेबी का जो भी हार्ट बीट होगा वो वहाँ पे दिया रहेगा। फीटस की मेज़रमेंट क्या है, उसके बॉडी का मेज़रमेंट क्या है, वो यहाँ पे दिया हुआ है। तो सबसे पहला है बीपीडी। बीपीडी का मतलब होता है बाईपेराइटल डायमीटर। बाईपेराइटल डायमीटर में बेबी के हेड की सर की गोलाई को डायमीटर में मेज़र करते हैं और फिर उसको मिलीमीटर में कन्वर्ट कर देते हैं मशीन के द्वारा। तो बीपीडी का मतलब है बाईपेराइटल डायमीटर, इसमें बेबी के सर की गोलाई को मेज़र करते हैं। बीपीडी के अलावा आपकी Sonography report में दिया होगा सीआरएल, उसका भी मतलब यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी कि हो सकता है कि आपकी Sonography report में बीपीडी के बाद दिया होगा सीआरएल। तो सीआरएल का मतलब होता है क्राउन रम्प लेंथ। क्राउन का मतलब होता है कि हेड, यानी कि बेबी के हेड से लेकर रम्प मतलब रिप यानी कि छाती, बेबी के हेड से लेकर छाती तक की लेंथ को मेज़र किया जाता है कि समय के साथ साथ Pregnancy के समय के अनुसार बेबी का प्रॉपर डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं। तो सीआरएल का मतलब वो होता है। अब यहाँ पे है फीमर लेंथ, एफएल। एफएल का मतलब होता है फीमर लेंथ। फीमर हमारी बॉडी का सबसे लॉन्ग और सबसे स्ट्रॉन्ग बोन होता है जो कि हमारी थाई में होता है, यानी कि हमारे पैर के ऊपर हिस्सा जो होता है, ऊपरी हिस्सा जो होता है, जो थाई होता है, उसमें फीमर होता है। तो उसके लंबाई को मेजर किया जाता है। फीमर लेंथ से ये बॉडी के पूरी बॉडी का, बेबी के पूरी बॉडी का मेजरमेंट हो जाता है कि बेबी के बॉडी का प्रॉपर डेवलपमेंट हो रहा है कि नहीं। तो इसका मतलब फीमर लेंथ हो गया है। अब फीमर लेंथ के बाद होता है एसी। एसी का मतलब होता है एब्डोमिनल सरकमफरेंस। मान लीजिए कि बेबी के हेड को मेज़र कर लिया गया, बेबी के पैर की हड्डी को मेज़र कर लिया गया, अब बेबी के पेट को, पेट की साइज़, पेट की लंबाई, पेट की गोलाई को मेज़र करते हैं कि Pregnancy के समय के अनुसार बेबी का पेट जो है, एब्डोमेन जो है वो बढ़ रहा है कि नहीं, कहीं Pregnancy के समय के अनुसार बेबी का पेट ज़्यादा लंबा तो नहीं है या ज़्यादा छोटा तो नहीं है। तो वो होता है एब्डोमिनल सरकमफरेंस। अब यहाँ पे है ई एफ बी डब्ल्यू यानी कि एस्टिमेटेड फीटल बॉडी वेट।
बेबी के, बेबी का बॉडी वेट क्या है, अनुमानित बॉडी वेट क्या है बेबी का। तो 13 Week की Pregnancy में ज़्यादा वेट नहीं होगा बेबी का, तो ये 80 ग्राम है बेबी का वेट, 80 ग्राम। अब यहाँ पे है जीए। जीए का मतलब होता है जेस्टेशनल एज, यानी कि गर्भावस्था का समय। तो Sonography report के अनुसार गर्भावस्था का समय जो है, Pregnancy का जो समय है वो है 13 Week 3 डेज। आगे दिया है ईडीडी। ईडीडी का मतलब होता है एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट, यानी कि आपकी एक्सपेक्टेड यानी कि अनुमानित डिलीवरी डेट क्या है। आपकी जो पिछला पीरियड जो है, जो पिछला लास्ट पीरियड आया था उसके पहले दिन से काउंट करते हैं आपकी Pregnancy की डेट को, तो उसके अनुसार एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट निकाला जाता है। अब आगे है प्लेसेंटा। प्लेसेंटा का पोजीशन क्या है? आपका एंटीरियर प्लेसेंटा है, पोस्टीरियर प्लेसेंटा है, फंडल प्लेसेंटा है। तो यहाँ पे देखिए इसमें दिया हुआ है fundal posterior wall. Fundal posterior wall का मतलब होता है कि यूट्रस के पीछे की साइड में, यानी कि यूट्रस के बच्चेदानी के पीछे की साइड, जिधर हमारा रीढ़ का हड्डी है, स्पाइन है, उस साइड प्लेसेंटा अटैच हुआ है और ऊपर की साइड है, तो उसको कहते हैं फंडो पोस्टीरियर वॉल या fundal placenta. Maturity grade, placenta का मैच्योरिटी ग्रेड क्या है? तो मान लीजिए कि ये 13 Week की Pregnancy Sonography report है, तो इसमें मैच्योरिटी ग्रेड है जो 1 आया है। अगर आपकी Pregnancy का दूसरा ट्राइमेस्टर है तो उसमें ग्रेड 2 आना चाहिए। अगर आपकी Pregnancy का तीसरा तिमाही है तो उसमें ग्रेड 3 आना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपकी Pregnancy का दूसरा ट्राइमेस्टर है या तीसरा ट्राइमेस्टर है तो उसमें प्लेसेंटा का ग्रेड 0 आए या 1 आए। अगर प्लेसेंटा पूरी तरीके से मैच्योर नहीं होगा तो वो प्रॉपर ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन या ब्लड सप्लाई नहीं करेगा बेबी को। तो समय के अनुसार बेबी सॉरी प्लेसेंटा का मैच्योरे मैच्योरेट होना, मैच्योर मैच्योर होना बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। तो इसका मतलब ये है प्लेसेंटा का मैच्योरिटी ग्रेड क्या होता है। अब यहाँ पे है लिक्योर, लिक्योर का मतलब होता है कि लिक्विड, लिक्विड यानी कि जिस पानी में बेबी रहता है जिसको हम कहते हैं एमनियोटिक फ्लूइड, जो बेबी के चारों तरफ रहता है, जो बेबी को प्रोटेक्ट करता है, उसको कहते हैं एमनियोटिक फ्लूइड। तो ये ये फ्लूइड भी एडिक्वेट यानी कि पर्याप्त होना चाहिए, ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए। अगर मान लीजिए किसी में पानी की कमी होती है तो बेबी वहाँ पे चिपक सकता है, बेबी का डेथ हो सकता है, क्योंकि ये जो एमनियोटिक फ्लूइड जो होता है वो बेबी को प्रोटेक्शन का काम करता है, बेबी को प्रोटेक्ट करता है, ये वहाँ के टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, इन्फेक्शन को कंट्रोल करता है, बेबी को के लंग्स को, उसके डाइजेस्टिव सिस्टम को सपोर्ट करता है। तो ये एमनियोटिक फ्लूइड का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है Pregnancy में, तो इसका पर्याप्त होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो अगर आपकी Sonography report में यहाँ पे एडिक्वेट आता है तो वो नॉर्मल है, यानी कि पर्याप्त पानी है। लेकिन यहाँ पे अगर लिखा रहता है ओलिगोहाइड्रोएमिनोस, ओलिगोहाइड्रोएमिनोस का मतलब होता है कि एमनियोटिक फ्लूइड जिस पानी में बेबी है उस पानी का लेवल कम है। तो या फिर वहाँ पे लिखा रहता है पॉलीहाइड्रोएमिनोस, तो पॉलीहाइड्रोएमिनोस का मतलब होता है कि ये पानी का लेवल बहुत ज़्यादा है। तो ना ज़्यादा होना चाहिए ना कम होना चाहिए, एडिक्वेट होना चाहिए। तो इसका मतलब ये होता है कि जो Pregnancy के 13 Week में Sonography करने का मेन पर्पज़ जो होता है वो यहाँ पे होता है। तो ये जो टॉपिक दिया गया है कि no any cross congenital anomaly is seen, यानी कि किसी तरह के बेबी में कंजेनाइटल एनोमली नहीं पाया गया है। ये एक सोनो बहुत ही नॉर्मल Sonography है, यानी कि बेबी में किसी तरह की खराबी नहीं है। कंजेनाइटल का मतलब होता है, कंजेनाइटल एनोमली का मतलब होता है कि कंजेनाइटल डिसऑर्डर, यानी कि बच्चे में, बेबी में किसी तरह का बर्थ डिफेक्ट, यानी कि किसी तरह का जन्म दोष नहीं है, बेबी के बॉडी में किसी तरह की बनावटी खराबी नहीं है। Pregnancy में पेट में बेबी में कोई स्ट्रक्चरल या फंक्शनल खराबी नहीं है। स्ट्रक्चरल का मतलब होता है कि बेबी में कोई बनावटी खराबी, यानी कि बेबी के हाथ पैर पूरी तरीके से बने हैं कि नहीं, बेबी के उंगलियां प्रॉपर बनी हैं कि नहीं, हाथ की उंगलियां, पैर की उंगलियां, या फिर बेबी का हेड। कभी-कभी क्या होता है कि किसी किसी फीटस में बेबी का ब्रेन डेवलप नहीं होता है, या फिर उसकी स्पाइन के नीचे की जो न्यूरल ट्यूब होती है वो पूरी तरीके से के पूरी तरीके से क्लोज नहीं होती है, तो उसमें कई सारे बर्थ डिफेक्ट्स हो सकते हैं। तो बर्थ कंजेनाइटल एनोमली का मतलब होता है कि इसमें बेबी में कोई बनावटी खराबी तो नहीं है, उसका पता किया जाता है कि समय से पहले उसका पता चल जाए तो उसका ट्रीटमेंट किया जा सके, अगर ट्रीटमेंट करने लायक हो तो। या फिर अगर मान लीजिए कि कोई मेजर कंजेनाइटल एनॉमली बेबी में देखा जाता है तो ये 13 Week की Sonography report है, अगर उसमें किसी तरह की बनावटी खराबी है, अगर डॉक्टर को ये पता चल जाता है कि बेबी डिलीवरी के बाद सरवाइव नहीं कर पाएगा, उसमें कोई मेजर डिफेक्ट पाया जाता है, तो ये अभी 13 Week की Sonography report है। और इंडिया में 20 Week की Pregnancy को भी अबॉर्ट किया जा सकता है। तो हो सकता है कि बेबी डिलीवरी के बाद सरवाइव ना कर पाए अगर उसमें कोई मेजर डिफेक्ट्स आते हैं तो, इसलिए इसमें कंजेनाइटल एनॉमली को देखा जाता है कि अगर उसका समय से पता चल जाएगा तो अगर कोई मेजर डिफेक्ट आता है बेबी में तो उसको अबॉर्ट किया जा सके। डॉक्टर आपको बता देंगे कि ये बेबी नॉर्मल है कि नहीं, कहीं बेबी एबनॉर्मल तो नहीं है। तो इसमें ये देखा जाता है बेबी के शरीर में कोई बनावटी खराबी तो नहीं है। मेन पर्पज़ यही होता है बेबी का देखने का। या कंजेनाइटल मतलब कि मैं बार बार ये कह रही हूँ कि कंजेनाइटल मतलब कि बेबी के बॉडी में कोई बनावटी खराबी तो नहीं है, ये देखा जाता है। मेन पर्पज़ यही होता है। और यहाँ पे एक नोट दिया हुआ है इन्होंने कि all congenital anomaly can't be ruled out, यानी कि मान लीजिए कि Pregnancy की 13 Week में बेबी का सेक्स डिटर्मिनेशन हो सकता है, लेकिन इंडिया में ये बैन है तो उसको इन्होंने आइडेंटिफाई नहीं किया है, नहीं जो रूल के अंदर है उसको, उसके बॉडी पार्ट को इन्होंने चेक किया है, बाकी बेबी के सेक्स को डिटरमाइन नहीं किया है। जो इंडियन गवर्नमेंट में रूल है उसके अनुसार बॉडी, बेबी के बॉडी को स्कैन किया हुआ है इन्होंने। तो मेन पॉइंट ये होता है 13 Week की Sonography में ये देखने का। अब अगला यहाँ पे दिया है इम्प्रेशन। इम्प्रेशन का मतलब होता है रिजल्ट, यानी कि ऊपर जो मैंने बता दिया कि क्या रिजल्ट है, तो ये रिजल्ट है यहाँ पे single live intrauterine foetus seen, यानी कि सिंगल बेबी है, यूट्रस के अंदर है। जेस्टेशनल एज यानी कि Pregnancy की एज है 13 Week 3 डेज, तो ये रिजल्ट है। तो ये Pregnancy की बहुत ही नॉर्मल, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी Sonography इससे मैच कर रही है तो आपका बेबी एकदम नॉर्मल है, आपकी Pregnancy में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।
तो फ्रेंड्स, I hope कि इस वीडियो से आपको पता चल गया होगा कि Pregnancy के 13 Week में Sonography करना क्यों ज़रूरी होता है, क्या-क्या इसमें देखा जाता है। तो I hope कि अब इस Sonography report से आप अपनी Sonography report को आसानी से पढ़ पाएंगे और उसको समझ पाएंगे कि आपकी Pregnancy का कंडीशन क्या है। तो फ्रेंड्स, I hope कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, आपके किसी काम का लगा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। और अगर आपको और भी कोई क्वेश्चन है और भी कोई सवाल है अपनी Pregnancy से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।